नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? क्या बोले लाइफ? यार लाइफ तो कुछ ना कुछ कहती ही रहती है, लेकिन हमें क्या कहना है, हमें सिर्फ इतना कहना है, मैं थोड़ी सी मोड़ी हूँ, तू थोड़ी सी टेढ़ी है, क्या खूब ये जोड़ी है तेरी मेरी। यार लाइफ को बोलो है ना, थोड़ी देर शांति बनाए रखे। क्यों? क्योंकि अभी आपको पढ़ना है Mathematics में समथिंग इंपॉर्टेंट, समथिंग बहुत इंटरेस्टिंग। आज हम पढ़ेंगे Intersection Of Sets. सबसे पहले हम देखते हैं Intersection Of Sets क्या होता है, उसके बाद कुछ एग्जांपल्स लेके समझ लेंगे, उसके बाद चार बहुत इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज देखेंगे Intersection Of Sets की। ठीक है, चलो तो फिर लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों ये है Intersection Of Sets की डेफिनेशन। डेफिनेशन हमें क्या कह रही है? A set of common elements. यहां पर ये कॉमन एलिमेंट्स बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, कॉमन एलिमेंट्स बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है यहां पर। कॉमन एलिमेंट्स मतलब क्या? अगर हमारे पास दो सेट है, एक सेट में जाहिर है कुछ एलिमेंट्स है, दूसरे सेट में जाहिर है कुछ एलिमेंट्स है, वो जो एलिमेंट्स है जो दोनों सेट में प्रेजेंट है कॉमन एलिमेंट्स, उन एलिमेंट्स का जो सेट होता है उसे हम Intersection Of Sets से कहता है। From given two or more sets is called as intersection of two sets या फिर इंटरसेक्शन ऑफ दो SETS. फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए हमारे पास सेट ए है, A is set of all x where x is a natural number and factor of 12। ये हमारे पास मान लीजिए ए सेट है। हमारे पास दूसरा सेट है बी, वो है मान लीजिए x where x is less than 13 and x is an even number and x belongs to n। हमें क्या कहा गया है कि ए हमारे पास ऐसे एलिमेंट्स का सेट है जिसमें सारे नेचुरल नंबर्स है और वो 12 के फैक्टर्स हैं। बी सेट है, बी सेट के जो सारे एलिमेंट्स हैं वो 13 से छोटे हैं, वो नेचुरल नंबर्स है और वो इवन नंबर्स है। तो हम क्या करते हैं, सीधे सीधे देखते हैं कि ए सेट में कौन कौन है। ए सेट में हमारे पास आएगा वो सारे नेचुरल नंबर्स और 12 के फैक्टर है। एक से हम डिवाइड कर सकते हैं, दो से कर सकते हैं 12 को, तीन से कर सकते हैं, चार से कर सकते हैं, छः से कर सकते हैं और 12 से कर सकते हैं। ये हो गए हमारे ए के एलिमेंट्स। बी सेट में कौन कौन आएगा? बी सेट में हमें हमारे पास आएगा, देखो बी सेट इवन नंबर्स का सेट है जो 13 से छोटे हैं, तो उसमें आएगा 2, 4, 6, 8, 10 और 12, ये आएंगे एलिमेंट्स। अब अगर हम क्लोजली ऑब्जर्व करें सेट ए और सेट बी को, तो कुछ एलिमेंट्स है जो हमें दोनों SETS में दिखाई देंगे। फॉर एग्जाम्पल यहां पर हमारे पास 2 है, यहां पर भी 2 है, यहां पर हमारे पास 4 है, यहां पर भी 4 है, यहां पर हमारे पास 6 है, इधर भी 6 है, यहां पर 12 है और यहां पर भी 12 है। तो चार ऐसे एलिमेंट्स है, कौन से? 2, 4, 6 और 12, जो दोनों सेट में प्रेजेंट है।
ऐसे एलिमेंट्स का जो सेट होता है उस सेट को हम इंटरसेक्शन ऑफ टू SETS बोल सकते हैं। और हम इंटरसेक्शन ऑफ टू SETS को ऐसे लिखते हैं, ए इंटरसेक्शन बी, और हम उसे पढ़ते हैं ए इंटरसेक्शन बी, ठीक है। और ये एलिमेंट्स की लिस्ट जो है हमारे पास दो, चार, छः और बारह, ठीक है। ये हो गया आपका ए इंटरसेक्शन बी। अगर हम वेन डायग्राम का इस्तेमाल करें तो मान लीजिए हमारे पास ये ए सेट है, ये बी सेट है, ठीक है। तो ए सेट में और बी सेट में कौन से एलिमेंट्स है? एक, दो, तीन, चार, छः, बारह। एक, दो, तीन, चार, छः और बारह। बी में कौन सा है? दो, चार, छः, आठ, दस, बारह। दो, चार, छः, आठ, दस और बारह। जब वेन डायग्राम में हमको इंटरसेक्शन दिखाना है तो हमें क्या करना है, दोनों में से कॉमन एलिमेंट्स को पिक करना है। वो सारे कॉमन एलिमेंट्स हमको यहां पर लिखने हैं, लेकिन यहां पर सबसे ज्यादा ध्यान रखने वाली चीज ये है कि इधर भी एलिमेंट्स है, इधर भी एलिमेंट्स है, तो दोनों में से हम जब एलिमेंट्स लिखेंगे तो यहाँ पर वो कॉमन एलिमेंट्स एक ही बार लिखेंगे। मतलब इधर दो है, इधर दो है, हम ये दोनों दो को कट कर देंगे और यहाँ पर एक ही बार दो लिखेंगे, क्योंकि जब हम वो दो को यहाँ पर लिखेंगे तो वो दो इस सेट में भी आ रहा है ऑलरेडी और इस सेट में भी आ रहा है। दो और दो कॉमन है तो दो दो को हटा देते हैं, ये हो गया आपका दो, ये रहा चार, ये रहा आपका बारह। तो ये हो गया आपके दोनों सेट का वेन डायग्राम में रिप्रेजेंटेशन, जहां पर एक और तीन ये डिस्टिंक्ट एलिमेंट है सेट ए के, दस, आठ और दस ये डिस्टिंक्ट एलिमेंट है सेट बी के, और दो, चार, छः, बारह ये चार एलिमेंट वो है जो सेट ए और सेट बी दोनों में कॉमन है, इसलिए हमने उनको इस इंटरसेक्शन वाले रीजन में लिख दिया। इंटरसेक्शन वाला रीजन हमारा ये है, ठीक है। दिस, ये जो हमारा पार्ट है यहाँ से यहाँ तक, ये है intersection of set A and set B. अब हम दोस्तों Intersection Of Sets के कुछ प्रॉपर्टीज देखते हैं। सबसे पहली प्रॉपर्टी देखो, A intersection B is equal to B intersection A. इसका मतलब क्या, मान लीजिए हमारे पास सेट ए है, ठीक है, सेट ए में एलिमेंट्स है दो, चार, छह, आठ और बी में है छह, आठ, दस और बारह। तो ए इंटरसेक्शन बी में कौन से आएंगे, छह है, आठ है, छह है, आठ है, कॉमन एलिमेंट्स सिक्स कॉमा एट आ गए। और बी इंटरसेक्शन ए में कौन से आएंगे, आठ है, आठ है, छह है, छह है, सिक्स और एट। देखो सेम ही आ गई कि नहीं। वेन डायग्राम में भी हम इसको ऐसे ही रिप्रेजेंट कर सकते हैं। अगर हमारा ये ए सेट है, अगर ये बी सेट है और ये ए इंटरसेक्शन बी है, तो इसमें जो एलिमेंट्स आएंगे अगर हम उसको ए इंटरसेक्शन बी लिखेंगे या फिर बी इंटरसेक्शन ए लिखेंगे तो फर्क नहीं पड़ेगा, एलिमेंट्स सेम ही आएंगे। इसलिए A intersection B is equal to B intersection A, ये हो गई हमारी फर्स्ट प्रॉपर्टी। अब second property, A is subset of B then A intersection B is equal to A. अगर हमारे पास ए सेट ऐसा है और बी सेट ऐसा है, यहां पर ए सेट जो है वो बी का सबसेट है, तो ऐसा कौन सा रीजन है जो दोनों में कॉमन है? ऑफ कोर्स ए के सारे एलिमेंट्स बी में हैं, तो ए और बी दोनों में ऐसे कौन से एलिमेंट्स हैं? वही एलिमेंट्स जो सारे ए में हैं। ठीक है, यही तो हो गया इंटरसेक्शन। इसलिए ए अगर बी का सबसेट है तो A intersection B is A set. अब property number three, if A intersection B is equal to A then A is subset of B. देखो यहां पर क्या कहा गया है, अगर ए और बी में जो कॉमन एलिमेंट्स है वो सारे एलिमेंट्स अगर ए में है तो ए बी का सबसेट है। सेम सिचुएशन देखो, ए बी इन दोनों का इंटरसेक्शन अगर ए पूरा का पूरा सेट है तो ए बी का सबसेट हो गया, करेक्ट, जो हमने अभी यहां पर वेन डायग्राम में रिप्रेजेंटेशन में देखा। तो अगर ए और बी का इंटरसेक्शन पूरा ए होता है तो ए बी का सबसेट होता है। अगर A intersection B is equal to B, अगर ये बी होता है then B is a subset of A. ठीक है, ये समझ लो अच्छे से। उसके बाद प्रॉपर्टी नंबर फोर है हमारे पास, A intersection B is subset of A and A intersection B is subset of B. देखो ए और बी इन दोनों में जो कॉमन पार्ट है इसके सारे एलिमेंट्स ए में तो है, इसलिए ये वाला जो रीजन है वो ए का सबसेट हो गया। ए इंटरसेक्शन बी के सारे एलिमेंट्स बी में भी है, इसलिए ए इंटरसेक्शन बी ये बी का भी सबसेट हो गया। बहुत सिंपल है। अब property number five, A intersection A complement is equal to phi set और नल सेट। मतलब क्या, देखो हमने ये सीखा है कि ए सेट का कॉम्प्लीमेंट मतलब ऐसे एलिमेंट्स जो ए में नहीं है। अगर जो एलिमेंट ए में नहीं है और जो एलिमेंट्स ए में है उन दोनों में कॉमन अगर हम कोई एलिमेंट ढूंढे तो वो क्या आएगा? कुछ नहीं आएगा, हम खाली हाथ बैठे रहेंगे, कुछ मिलेगा ही नहीं। तो मतलब ए सेट उसका इंटरसेक्शन ए सेट के कॉम्प्लीमेंट के साथ अगर हम करते हैं तो उत्तर क्या आएगा? फाइव, नल सेट, खाली सेट। ठीक है, अब next property, A intersection A is equal to A, मतलब किसी भी सेट का अगर हम उसी सेट के साथ इंटरसेक्शन ले लेंगे तो वही सेट आएगा। यार मुझे नहीं लगता इसमें कुछ एक्स्ट्रा एक्सप्लेन करने की जरूरत है, बहुत सिंपल चीज है। देखो इंटरसेक्शन का मतलब क्या, जो दो सेट की हम बात कर रहे हैं या फिर दो से ज्यादा सेट की हम बात कर रहे हैं, उन दोनों में कॉमन जितने भी एलिमेंट्स हैं उनका सेट। अगर हम सिर्फ ए सेट और ए सेट की ही बात कर रहे हैं तो इन दोनों में कॉमन एलिमेंट्स कौन से आएंगे? वही सारे जो ए में है और ए में है, मतलब वही एलिमेंट्स जो ए में है। तो ए सेट का अगर हम ए सेट के ही साथ इंटरसेक्शन ले लेंगे तो वही एलिमेंट्स आएंगे जो ए सेट में है, इसलिए A intersection A is equal to A. और last property, A intersection phi is equal to फाइव। मतलब हमारे पास एक ये सेट है और दूसरा सेट है जो है ही नहीं। नल सेट क्या होता है? नल सेट बस नाम होता है, सेट होता ही नहीं। सेट क्यों नहीं होता? क्योंकि उसमें एलिमेंट ही नहीं है। तो अगर मैं ए सेट का इंटरसेक्शन एक ऐसे सेट के साथ करूं जिसमें कुछ एलिमेंट है ही नहीं, एग्जिस्ट ही नहीं करते, तो इंटरसेक्शन दोनों में कॉमन क्या आएगा? कुछ भी नहीं। कुछ भी नहीं मतलब अलग से एक एम्प्टी सेट हो गया, अलग से नल सेट हो गया, अलग से वॉइड सेट हो गया, अलग से खाली सेट हो गया। तो A intersection null set is equal to null set. ये था हमारा Intersection Of Sets का चैप्टर। मुझे उम्मीद है आपको वो सब समझ आ गया होगा जो मैंने अभी अभी यहां पर समझा दिया है। अगर फिर भी समझ नहीं आता है तो एपिसोड को दोबारा देखो। क्या है कि पहली बार देखते टाइम बहुत वक्त ऐसा होता है, बहुत दफ़ा ऐसा होता है, हमारा पूरा ध्यान नहीं रहता। तो दूसरी बार देखो, आपको सब समझ आ जाएगा। अगर दूसरी बार देखने के बाद भी समझ नहीं आता है तो पक्का कुछ ना कुछ डाउट है आपके मन में जो आपको सता रहा है। उस डाउट को ढूंढो और कमेंट सेक्शन में टाइप करो, उस डाउट को हम खत्म कर देंगे। अब तक जितने भी बच्चों ने जो भी डाउट पूछा है चैनल पर, मैंने सबको जवाब दिया है, तो जाहिर है आपका भी डाउट सॉल्व हो जाएगा। उसके बाद बहुत सारे बच्चे मुझे ये भी कह रहे हैं कि सर हमने चैनल को सब्सक्राइब कर दिया है फिर भी हमें नोटिफिकेशन नहीं मिल रहा। तो एक काम करो, जब सब्सक्राइब करोगे तो बेल आइकॉन दबाते टाइम ऑल सेलेक्ट करना है। उसके बाद आपको इंस्टाग्राम अकाउंट पर और टेलीग्राम चैनल पर भी फॉलो करना है, ताकि जब भी नया एपिसोड आ जाए आपको नोटिफिकेशन आ जाए, आप उसको देखो, पढ़ो, अच्छे से समझ लो और एग्जाम में अच्छे नंबर्स ले लो। जिंदगी में आगे बढ़ो, क्योंकि मैथमेटिक्स पूरी जिंदगी में काम आता है। आज के एपिसोड में बस इतना ही। मैं आपसे मिलता हूं अगले एपिसोड में, जहां पर हम सीखेंगे कुछ और इंटरेस्टिंग, कुछ और नया। तब तक आप हंसते रहो, खेलते रहो और हमेशा की तरह कुछ ना कुछ सीखते रहो।